टॉपिक नंबर टेन, शिक्षा। 1835 ईस्वी में गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक ने लॉर्ड मैकाले की सिफारिशों को स्वीकार करते हुए अंग्रेज़ी को राजकीय भाषा घोषित किया। तब से मैकाले शिक्षा पद्धति के आधार पर भारतीय शिक्षा का विकास प्रारंभ हुआ। वुड डिस्पैच ने यह घोषणा पत्र सर चार्ल्स वुड समिति की सिफारिशों के आधार पर गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी द्वारा सन अठारह में बनाई गई नवीन शिक्षा नीति थी। इसे आधुनिक भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। स्वतंत्रता के बाद सन 1948 में गठित डॉक्टर राधाकृष्णन आयोग की सिफारिशों के आधार पर 1956 में संसद के अधिनियम द्वारा विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना हुई। कोठारी आयोग जुलाई 1964 में राजस्थान के प्रसिद्ध शिक्षाविद डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी की अध्यक्षता में गठित इस आयोग की सिफारिशों पर उन्नीस सौ अड़सठ में देश की प्रथम शिक्षा नीति घोषित की गई। उन्नीस सौ छियासी में राजीव गांधी सरकार हमारे द्वारा देश की द्वितीय राष्ट्रीय शिक्षा नीति जारी की गई। चौदह वर्ष तक के बच्चों हेतु निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा के अधिकार को मूल अधिकार बनाने तथा इन बच्चियों को शिक्षा के अवसर मुहैया कराने का माता पिता अभिभावक का मूल कर्तव्य बनाने हेतु छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 1 दिसंबर 2002 को संसद द्वारा पारित किया गया। इसके द्वारा संविधान में नया अनुच्छेद 21 अ मूल अधिकार एवं अनुच्छेद इक्यावन अ मूल कर्तव्य में नया वाक्यांश के जोड़ा गया एवं अनुच्छेद 45 में संशोधन किया गया। राजस्थान में अठारह में ई गवर्नर अठारह में गवर्नर जनरल लॉर्ड मेयो की पहल पर अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना की गई। उन्नीस में जयपुर में लड़कियों का प्रथम public school Maharani Gayatri Devi school खोला गया। उन्नीस में जयपुर में सवाई मानसिंह मेडिकल कॉलेज एवं राजपूताना विश्वविद्यालय, वर्तमान राजस्थान विश्वविद्यालय का प्रारंभ हुआ। राज्य में वर्तमान शैक्षणिक स्थिति, वर्ष 2001 में राज्य की कुल साक्षरता दर 60.4 प्रतिशत, पुरुष साक्षरता पिचहत्तर पॉइंट सात प्रतिशत तथा महिला साक्षरता तैंतालीस पॉइंट नौ प्रतिशत हो गई। उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 के दशक में राज्य ने साक्षरता दर में इक्कीस पॉइंट पिचासी प्रतिशत की ऐतिहासिक वृद्धि के साथ देश में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। 2001 में राज्य ने साक्षरता के क्षेत्र में बिहार, झारखंड, जम्मू कश्मीर, अरुणाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश को पीछे छोड़ते हुए राज्यों में तेईसवां स्थान प्राप्त किया है, जो उन्नीस सौ इक्यानवे में अंतिम बिहार के बाद था। वर्तमान में राजस्थान की पुरुष साक्षरता दर पिचहत्तर पॉइंट सात प्रतिशत, राष्ट्रीय औसत दर पिचहत्तर पॉइंट तीन प्रतिशत से भी अधिक हो गई। केंद्र सरकार द्वारा जारी शिक्षा विकास सूचकांक में राजस्थान का प्राथमिक शिक्षा में देश में अठारहवां स्थान एवं उच्च प्राथमिक शिक्षा में उन्नीसवां स्थान है। राष्ट्रीय स्तर पर प्रति सतहत्तर हजार पुरुषों की जनसंख्या पर एक महाविद्यालय है, जबकि राजस्थान में मात्र सत्तावन हजार की आबादी पर एक महाविद्यालय है, जो राज्य की उच्च शिक्षा के क्षेत्र में प्रगति का द्योतक है। सत्येंद्र मैत्र पुरस्कार वर्ष 2008 के लिए उदयपुर जिले को दिया गया।
साक्षरता के क्षेत्र में हुई प्रगति के मद्देनजर राज्य की उत्कृष्ट उपलब्धि हेतु अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस 8 सितंबर 2001 के अवसर पर राजस्थान को दशाब्दी साक्षरता पुरस्कार एवं दशाब्दी महिला साक्षरता पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यूनेस्को कन्फ्यूशियस अवार्ड साक्षरता व सतत शिक्षा में श्रेष्ठ काम के लिए राजस्थान को पहली बार यूनेस्को कन्फ्यूशियस अवार्ड 8 सितंबर 2006 को दिया गया। राजस्थान देश का एकमात्र राज्य है जिसे यह गौरव मिला है। राज्य में वर्तमान में 16 विश्वविद्यालय, कुल आठ विश्वविद्यालयवत संस्थाएँ हैं। निजी विश्वविद्यालय, राज्य में तेरह निजी विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई है। 18 अगस्त 2009 से जयपुर में केंद्रीय विश्वविद्यालय प्रारंभ हो गया था, जो अब किशनगढ़ अजमेर में चल रहा है। इसके भवन का निर्माण मुंडौती, बांदर सिंदरी, किशनगढ़ में हो रहा है। राज्य का व उत्तरी भारत का पहला महिला इंजीनियरिंग महाविद्यालय अजमेर में सत्र दो हज़ार सात आठ में प्रारंभ हो गया। इसके अतिरिक्त राज्य में दस इंजीनियरिंग महाविद्यालय जोधपुर, कोटा, भीलवाड़ा, उदयपुर दो, बीकानेर, भरतपुर, झालावाड़ व अजमेर में है। राज्य में दस चिकित्सा महाविद्यालय, सात राजकीय, तीन निजी और तेरह दंत चिकित्सा महाविद्यालय, एक राजकीय व बारह निजी संचालित किए जा रहे हैं। राज्य का पहला निजी medical college Mahatma Gandhi National Institute of Medical Science Jaipur में स्थापित किया गया है। राज्य में पाँच कृषि महाविद्यालय जयपुर, बीकानेर, झालावाड़, उदयपुर एक एक, उदयपुर में दो संचालित हैं। लालसोट दौसा में नया कृषि महाविद्यालय प्रारंभ किया गया। वर्ष 2008 में नौ में फलौदी व उनियारा के राजकीय महाविद्यालय में कृषि संकाय प्रारंभ किए गए हैं। राज्य का पहला निजी आर्किटेक्चर महाविद्यालय आजना आर्किटेक्चर कॉलेज सीतापुरा जयपुर में है। राज्य का पहला योग college Shri Alaukik college of yogic sciences and research centre Udaipur में स्थापित किया गया है। राज्य का एकमात्र अल्पसंख्यक प्रशिक्षण महाविद्यालय doctor Zakir Hussain Muslim minority BEd college Jhalawar में स्थापित किया गया है। जैव प्रौद्योगिकी संस्थान जयपुर में स्थापित किया गया है। स्टील किंग लक्ष्मी नारायण मित्तल द्वारा रूपा की नांगल जयपुर में एल एन एम सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान स्थापित किया गया है, जिसे विश्वविद्यालय संस्था का दर्जा दिया गया है। बिंदु, राज्य में शिक्षा के विकास की योजनाएँ एवं कार्यक्रम। जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम डीपीईपी विश्व बैंक व भारत सरकार के वित्तीय सहयोग से इसका शुभारंभ 2 अक्टूबर 1999 को खानपुरा मेवान पंचायत समिति किशनगढ़ बास जिला अलवर में किया गया। वर्तमान में ये योजना राज्य में भारत सरकार, विश्व बैंक व राजस्थान सरकार के पिचासी अनुपात पंद्रह के सहयोग से संचालित है। प्रमुख उद्देश्य छह से चौदह वर्ष की आयु वर्ग के सभी बालक बालिकाओं के लिए शिक्षा की गुणवत्ता व्यवस्था करना, विद्यालयों में उनका नामांकन व ठहराव सुनिश्चित करना एवं शिक्षा तंत्र का सुदृढ़ीकरण करना है। सर्व शिक्षा अभियान वर्ष 2001-2 से प्राथमिक शिक्षा के सुदृढ़ीकरण व संपूर्ण साक्षरता के लक्ष्य को प्राप्त करने हेतु भारत सरकार व राज्य सरकार की पिचासी अनुपात पंद्रह की भागीदारी से प्रारंभ की गई योजना में, जिसमें वर्ष 2007-8 में केंद्र एवं राज्य की भागीदारी पैंसठ अनुपात पंद्रह हो गई। इसके नोडल एवं एजेंसी राजस्थान प्राथमिक शिक्षा परिषद है। इसका मुख्य उद्देश्य वर्ष 2010 तक 6 से 14 वर्ष के आयु के वर्ग के बच्चों को उपयोगी व समुचित शिक्षा प्रदान करना है। चौथा, मिड डे मील। ये कार्यक्रम प्राथमिक शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए पौष्टिक आहार प्रदान करने का कार्यक्रम है, जिसे 15 अगस्त उन्नीस को शुरू किया गया। बालिका फाउंडेशन राज्य में बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने व बालिकाओं के शत प्रतिशत नामांकन व ठहराव को सुनिश्चित करने के उद्देश्य से एक करोड़ रुपए के अंशदान से 30 मार्च 1999 को राज्य सरकार द्वारा स्थापित। आपकी बेटी योजना बालिका शिक्षा फाउंडेशन द्वारा वर्ष 2004-5 से प्रारंभ योजना में निर्धन प्रतिभावान बालिकाओं को, जिनके माता पिता में से दोनों या किसी एक का निधन हो गया हो, प्रतिवर्ष पंद्रह सौ रुपए तक की आर्थिक योजना दी जाती है। नन्ही कली बालिका शिक्षा फाउंडेशन द्वारा उदयपुर ज़िले के सभी राजकीय विद्यालयों व पंजीकृत मदरसों में कक्षा एक से आठवीं तक के अध्ययनरत अनुसूचित जनजाति की बालिकाओं को अठारह सौ रुपए की शैक्षणिक सहायता देने की योजना 2007 में प्रारंभ की गई। जीवन कौशल शिक्षा संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष के वित्तीय सहयोग से शिक्षा सत्र 2005 से 6 से कक्षा 11 के स्तर पर अनिवार्य विषय के रूप में शिक्षा योजना लागू कर दी गई है। राजस्थान जीवन कौशल शिक्षा लागू करने वाला देश का पहला राज्य है। नौवां मॉडल कॉलेज उच्च शिक्षा में गुणवत्ता लाने के लिए एवं उच्च शिक्षा के क्षेत्र को राज्य को अग्रणी राज्य बनाने के लिए श्रेष्ठ कार्य करने वाले महाविद्यालयों को श्रेष्ठता के केंद्र मॉडल कॉलेज के रूप में विकसित किया जा रहा है। राज्य के पहले मॉडल कॉलेज रतनलाल कंवरलाल पाटनी राजकीय महाविद्यालय का शिलान्यास 10 सितंबर 2006 को किशनगढ़ अजमेर में किया गया। नॉलेज सेंटर विद्यार्थियों को वर्तमान औद्योगिक आवश्यकताओं के अनुरूप तैयार एवं प्रशिक्षित करने हेतु महाविद्यालयों में नॉलेज सेंटरों की स्थापना की जा रही है। महारानी कॉलेज जयपुर में जेनपैक्ट कंपनी की सहायता से सितंबर 2006 में राज्य का पहला नॉलेज सेंटर स्थापित किया जा चुका है। लैंग्वेज लैब अंग्रेज़ी भाषा व अन्य विदेशी भाषाओं में दक्षता बढ़ाने के उद्देश्य से सभी राजकीय महाविद्यालयों में लैंग्वेज लैब स्थापित किए जा रहे हैं। महिला शिक्षण विहार यह योजना जालोर और झालावाड़ जिलों में प्रारंभ की गई है। इसमें चयनित महिलाओं को तीन वर्ष तक आवासीय विद्यालयों में रखकर कक्षा पाँच तक की योग्यता व व्यावसायिक हुनर सिखाया जाएगा। चूरू में जन सहभागिता से महिला शिक्षण विहार आरंभ। तेरहवां राजस्थान एजुकेशन इनिशिएटिव राज्य में स्कूलों को गोद लेकर शैक्षणिक गुणवत्ता में सुधार और आधारभूत ढांचे के विकास व कंप्यूटर शिक्षा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से प्रारंभ किया गया कार्यक्रम। स्टेट ओपन स्कूल औपचारिक विद्यालयों से वंचित सभी बालक बालिकाओं में युवक, युवतियों तथा प्रौढ़ों आदि को शिक्षा के अवसर उपलब्ध कराने हेतु 21 मार्च 2005 को जयपुर में स्थापित। पंद्रवा सीमेंट शिक्षा प्रबंधन से जुड़े कर्मचारियों और अधिकारियों को प्रशिक्षण प्रदान करने हेतु गोनेर जयपुर में State Institute of Educational Management and Training स्थापित। सोलहवां डाइट राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में की गई अनुशंसाओं के आधार पर शिक्षा में गुणवत्ता अभिवृद्धि करने हेतु केंद्रीय प्रवर्तित योजना के तहत राज्य के तीस जिलों में डाइट की स्थापना की जा चुकी है। हनुमानगढ़ व सवाई माधोपुर में डाइट की स्थापना की स्वीकृति प्रदान की गई है। वर्ष दो हज़ार सात आठ में सभी स्थलों में डाइट की स्थापना कर दी गई है। बिंदु सत्रह H E A R T HEART. उच्च शिक्षा के शैक्षणिक संकाय के सदस्यों को विभिन्न महत्वपूर्ण मुद्दों पर दक्ष प्रशिक्षण प्रदान करने के उद्देश्य से शिक्षा संकुल जयपुर में उच्च शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण अकादमी Higher Education Academy for Research and Training की स्थापना वर्ष 2006-7 में की गई। सीएट राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान CEAT State Institute of Educational Research and Training. शिक्षा की गुणवत्ता वृद्धि के प्रयास करने एवं विद्यालय शिक्षा के गुणात्मक समुन्नयन के लिए सरकार द्वारा गठित मेहरोत्रा समिति की सिफारिश पर 11 नवंबर 1978 को उदयपुर में इसकी स्थापना की गई। महत्वपूर्ण तथ्य, प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के तहत छह राज्यों बिहार, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान और उत्तरांचल में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान की स्थापना की जाएगी। राजस्थान में इसकी स्थापना जोधपुर के निकट काजरी परिसर में की जा रही है। इसका नाम मीराबाई अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान रखा गया है। जालौर ज़िले के पथमेड़ा गाँव में राष्ट्रीय कामधेनु विश्वविद्यालय की स्थापना की जाएगी। जालौर आपणी धरती आपणा लोग योजना शिक्षा विभाग के इतिहास संकलन की योजना में, जिसमें शिक्षकों द्वारा राज्य के हर गाँव का इतिहास लिखा जाएगा। इसका उद्घाटन 4 जनवरी 2007 को किया गया। राजस्थान में भारतीय तकनीकी संस्थान आईआईटी जोधपुर में खोला जाएगा। पंजाब अकादमी राजस्थान पंजाबी अकादमी गंगानगर में खोली गई है। School of desert science Marudhar Vigyan Sansthan लोक कला मर्मज्ञ कोमल कोठारी की स्मृति में जोधपुर में बनाया गया है। प्रथम हाईटेक पब्लिक लाइब्रेरी राज्य के सबसे पुराने सार्वजनिक पुस्तकालय महाराजा लाइब्रेरी को राज्य का पहला हाईटेक पुस्तकालय बना दिया गया है। जयपुर स्थित महात्मा ज्योतिराव फूले महिला विश्वविद्यालय विधि महाविद्यालय भारत का प्रथम महिला विधि महाविद्यालय है। राज्य में शैक्षणिक स्थिति में सुधार हेतु डॉक्टर के कस्तूरी रंजन की अध्यक्षता में शिक्षा आयोग गठित किया जाएगा। विश्व की पहली होम्योपैथी यूनिवर्सिटी जयपुर में स्थापित होगी। राज्य के प्रतिष्ठित और प्रवासी राजस्थानियों की भौतिक एवं तकनीकी संसाधनों के विकास हेतु भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए मिशन ज्योति परियोजना की शुरुआत की गई है। महर्षि दयानंद सरस्वती विश्वविद्यालय अजमेर में 24 मार्च 2007 को अंतिम हिंदू सम्राट पृथ्वीराज चौहान ऐतिहासिक एवं सांस्कृतिक शोध केंद्र का शिलान्यास किया गया। जयपुर में जमुआ रामगढ़ के पास मुंडेला गाँव में doctor Bhimrao academy of social sciences and advance studies की स्थापना की जाएगी। 14 अप्रैल 2007 अंबेडकर जयंती को इसका भूमि पूजन हुआ। यह अकादमी विश्वविद्यालय के समकक्ष होगी, जहाँ अंबेडकर के विचारों और दलित अधिकारों के अध्यापन एवं शोध का कार्य होगा। चित्तौड़गढ़ के जिला निम्बाहेड़ा के में राज्य का पहला वैदिक विश्वविद्यालय खोला जाएगा। कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय में पढ़ने वाली आठवीं, दसवीं, बारहवीं में पचास प्रतिशत अंक प्राप्त करने वाली छात्राओं के नाम से आठ हज़ार रुपए की सावधि जमा कराई जाएगी, जो उन्हें स्नातक होने पर दिए होगी। अब कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय में सर्व शिक्षा अभियान के तहत चलाए जा रहे हैं। मुख्यमंत्री आजीविकी प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत राज्य कौशल एकेडमी ऑफ़ एनिमेशन का रामचंद्र खेतान राज्य पॉलिटेक्निक कॉलेज झालाना डूंगरी जयपुर में 8 दिसंबर 2007 को शुभारंभ किया गया। प्रदेश में IT academy की स्थापना की गई। चाइल्ड ट्रैकिंग सर्वे योजना 18 वर्ष से सभी तक के सभी छात्रों को स्कूली शिक्षा की मुख्य धारा में लाने के लिए 8 जुलाई 2010 से 20 जुलाई 2010 तक चलाई गई सर्वे योजना। साक्षरता भारत योजना मिशन 2012 प्रौढ़ शिक्षा को बढ़ावा देने हेतु केंद्र व राज्य की पिचहत्तर अनुपात पच्चीस की भागीदारी से 8 सितंबर 2009 को प्रारंभ योजना। वस्तुनिष्ठ प्रश्न। प्रश्न एक, देश में प्रौढ़ शिक्षा हेतु साक्षर भारत मिशन 2012 का प्रारंभ हुआ 8 सितंबर 2009 से। प्रश्न दो, राजस्थान की साक्षरता है साठ पॉइंट चार प्रतिशत। तीन, राजस्थान में राजकीय क्षेत्र में कुल विश्वविद्यालयों की संख्या है सोलह। प्रश्न चार, वर्धमान महावीर खुला पत्राचार विश्वविद्यालय स्थित है कोटा। पांचवा, मीराबाई अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान कहाँ स्थापित किया जा रहा है? जोधपुर। छठा, प्रसिद्ध उद्योगपति स्टील किंग श्री लक्ष्मी निवास मित्तल ने L N M institute of information technology की स्थापना किस ज़िले में की है? जयपुर। सातवां, शिक्षा आपके द्वार योजना की शुरुआत की गई 19 नवंबर 2001। आठवां, गुरु मित्र योजना के लिए आर्थिक सहायता मिलती है यूनिसेफ से। नौवां, ऐसा विश्वविद्यालय जिसका कार्य क्षेत्र उसके शहर की सीमाओं में सीमित है, जय नारायण व्यास विश्वविद्यालय जोधपुर। दसवां, शिक्षाकर्मी परियोजना निम्न की सहायता से चलाई गई, प्रारंभ में सीडा स्वीडन की एवं बाद में डीएफआईडी इंग्लैंड की। ग्यारहवां, जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम राज्य के कितने जिलों में क्रियान्वित है? उन्नीस जिलों में।
बारहवां गार्गी पुरस्कार दिए जाते हैं। आंसर दसवीं की परीक्षा में पिचहत्तर प्रतिशत या अधिक अंक प्राप्त करने वाली छात्राओं को। तेरहवां राजस्थान में जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम का प्रारंभ कब और कहाँ हुआ? दो अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे, खानपुरा, मेवान, अलवर। चौदहवां शिक्षा दर्पण योजना संबंधित है शिक्षा से वंचित बालक बालिकाओं की संख्या का सर्वेक्षण से। पंद्रहवां घुमंतु जाति के बच्चों को शिक्षा से जोड़ने हेतु दो अक्टूबर 2000 से चल 2002 से चल विद्युत विद्यालय कहाँ प्रारंभ किए गए हैं? जयपुर, जोधपुर। सोलहवां सत्येन मैत्र पुरस्कार किस शिक्षा में, किस क्षेत्र में दिया जाता है? साक्षरता। सत्रहवां छह से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा के अधिकार को मूल अधिकार बनाने वाला संविधान संशोधन अधिनियम है छियासीवां। अठारहवां राजस्थान के प्रथम महिला शिक्षा आयोग के अध्यक्ष हैं श्री के कस्तूरी रंजन। उन्नीसवां उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 की अवधि में राजस्थान में साक्षरता दर में वृद्धि हुई इक्कीस पॉइंट पिचासी। बीसवां वनस्थली विद्यापीठ के संस्थापक कौन थे? हीरालाल शास्त्री। इक्कीसवां राजस्थान का प्रथम कॉलेज कहाँ खोला गया? अजमेर। बाईसवां राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान का मुख्यालय कहाँ स्थित है? उत्तर उदयपुर। प्रश्न तेईस, दो हजार छह में स्थापित H E A R T का मुख्यालय कहाँ है? जयपुर। प्रश्न चौबीस, राज्य का प्रथम विश्वविद्यालय स्थापित किया गया था जयपुर। पच्चीसवां भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा माना जाता है हंटर आयोग की रिपोर्ट को, सॉरी वुड्स डिस्पैच को। प्रश्न छब्बीसवां राज्य का एकमात्र अल्पसंख्यक शिक्षक प्रशिक्षण महाविद्यालय doctor Zakir Hussain Muslim minority BEd college की स्थापना की गई। आंसर झालावाड़। प्रश्न सत्ताईस राज्य शैक्षिक शैक्षिक प्रशिक्षण एवं प्रबंधन संस्थान की स्थापना की गई गोनेर जयपुर में। प्रश्न कौन सा युग्म असंगत है? आयुर्वेद विश्वविद्यालय चित्तौड़गढ़ सही युग्म है। महाराणा प्रताप कृषि एवं तकनीकी विश्वविद्यालय उदयपुर, राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय मंडोर जोधपुर, जगत गुरु रामानंदा आचार्य राजस्थान संस्कृत विश्वविद्यालय जयपुर। प्रश्न उनतीस दुलारी योजना का संबंध है किशोरी बालिकाओं को जीवन कौशल शिक्षा प्रदान करने से। प्रश्न तीस central electronic engineering institute C E E R I की स्थापना कब और कहाँ हुई? उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी पिलानी झुंझुनू में। इकतीस वह कार्यक्रम जिसके अंतर्गत नव साक्षरों को निरंतर पढ़ने के अवसर प्रदान किए जाते हैं ताकि वे अपने अर्जित ज्ञान का दैनिक जीवन में उपयोग कर सके सतत साक्षरता कार्यक्रम। बत्तीस, केंद्र सरकार द्वारा प्रवर्तित राष्ट्रीय पोषाहार सहायता कार्यक्रम का उपनाम है मिड डे मील। तैंतीस, प्रदेश का पहला नॉलेज सेंटर खोला गया महारानी कॉलेज जयपुर। चौंतीस, राज्य की प्रथम यूनिवर्सिटी जिसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र के एजुकेशन सैटेलाइट एडुसेट से जोड़ा गया। आंसर महर्षि दयानंद सरस्वती विश्वविद्यालय अजमेर। पैंतीस, देश में जीवन कौशल शिक्षा लागू करने वाला प्रथम राज्य है राजस्थान। छत्तीस, चाइल्ड ट्रैकिंग सर्वे योजना प्रारंभ की गई आठ जुलाई 2010।